Hello everyone, I am Priyanka Mishra. Welcome back my YouTube channel. Students, आज हम class 8 Vasant भाग 3 से चैप्टर नंबर 11, जिसका शीर्षक है जब सिनेमा ने बोलना सीखा। इस चैप्टर के अंदर आपको भारत की ऐसी मूवी के बारे में बताया गया है जिसमें सबसे पहले संवाद का प्रयोग किया गया था। इससे पहले कोई भी मूवी में संवाद का प्रयोग नहीं किया गया था। ये मूवी मुंबई में मैजेस्टिक सिनेमा हॉल में 14 मार्च 1931 को रिलीज़ हुई थी, जो 8 सप्ताह तक फुल चली थी। इसके जो फिल्मकार थे वो आर्देशिर एम ईरानी थे और इस फिल्म के जो अभिनेता थे वो विट्ठल और अभिनेत्री जुबैदा थी। तो चलिए अब हम इसके एमसीक्यू क्वेश्चंस देखते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, आलम आरा फिल्म के पहले पार्श्व गायक थे। इसके ऑप्शन है A W M Khan, B Ardeshir, C M H Khan और डी एम एन खान। तो आलम आरा फिल्म के पार्श्व गायक, पार्श्व गायक मतलब सिंगर, तो इसके सिंगर कौन थे? इसके सिंगर थे डब्ल्यू एम खान। तो राइट आंसर क्या होगा? Option A W, W M Khan. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नायक के रूप में सबसे पहले किसका चयन हुआ था? इसके ऑप्शन हैं A Vitthal, B Mehboob, C Zubaida, D Yakub. तो नायक के रूप में सबसे पहले किसका चयन हुआ था? विट्ठल का चयन हुआ था। इस, इस पार्ट में आपको ये भी बताया गया है कि विट्ठल का चयन तो हुआ था, लेकिन जो है इस फिल्म के जो निर्देशक थे उन्होंने उनको विट्ठल को जो है लेने के बाद बाहर कर दिया था, निकाल दिया था और उनकी जगह किसको ले लिया था? महबूब को ले लिया था। तो विट्ठल ने इस पे ऑब्जेक्शन लेते हुए केस भी किया था और वो ये केस जीत गए थे और फिल्मकार को जो है वापस विट्ठल को नायक बनाना पड़ा था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन नायक और स्टंट, स्टंटमैन दोनों था? तो इसके ऑप्शन है A Yakub, B Vitthal, C Sohrab Modi, D Mehboob. तो कौन नायक और स्टंटमैन कौन थे? याकूब थे। वो नायक भी थे और स्टंटमैन, स्टंटमैन भी थे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाक फिल्मों के युग में किस भाषा का महत्व बढ़ा? सवाक मीन्स क्या होता है? बातचीत की भाषा में।
तो किस भाषा का महत्व बढ़ा था? हिंदी और उर्दू। तो इसका जो है ऑप्शन ए एंड बी दोनों ही सही हैं। क्वेश्चन है, पहलती, पहली बोलती फ़िल्म के निर्माता कौन थे? इसके ऑप्शन से A Dada Saheb Phalke, B Ardeshir M Irani, C Alam Ara, D Raj Kapoor. तो पहली फ़िल्म के निर्माता कौन थे? Option B Ardeshir M Irani. Alam Ara किसने बनाई थी? आर्देशिर एम ईरानी ने। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शो बोट क्या थी? इसके ऑप्शन से ए एक बोलती फ़िल्म, बी हॉलीवुड की फ़िल्म, सी आर्देशिर द्वारा देखी फ़िल्म, डी ये सभी बातें। तो शो वोट क्या थी? शो वोट एक हॉलीवुड मूवी मूवी थी जिसको आर्देशिर ने देखी थी और उसको देखने के बाद ही उनको लगा था कि हमें भी ऐसी मूवी बनानी चाहिए बोलती हुई संवाद वाली। तो इसका राइट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन डी, ये सभी बातें सही हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस गद्यांश में किस रंगमंच का उल्लेख हुआ है? इसके ऑप्शन से ए मराठी, बी फारसी, सी हिंदी, डी विदेशी। तो राइट आंसर क्या होगा? इस किस चीज का उल्लेख किया गया है इस रंगमंच में? फारसी, फारसी का उल्लेख किया गया है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस समय आर्देशिर के पास क्या नहीं था? इसके ऑप्शन से ए संवाद लेखक, बी निर्देशक, सी संगीतकार, डी फिल्मकार। तो उस समय उनके पास क्या था? संवाद लेखक नहीं था कोई, उनकी जो डायलॉग लिखने वाला था वो उनके पास कोई नहीं था, क्योंकि उस समय डायलॉग वाली पिक्चरें चलती ही नहीं थी ना, तो इसलिए उनके पास इस लेखक नहीं था। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन ए सही होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलम आरा फिल्म, सॉरी ये रिपीट हो गया है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद अली जिन्ना कौन था? इसके ऑप्शन से ए पहलवान, बी संगीतकार, सी वकील और डी नायक। तो मोहम्मद अली जिन्ना कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना वही थे जिन्होंने विट्ठल का केस लड़ा था। वो उस समय के बहुत जाने माने वकील थे। तो इसका ऑप्शन सी जो है राइट होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद अली जिन्ना ने किसका केस लड़ा था? ये तो मैंने अभी आपको बता ही दिया कि उन्होंने विट्ठल का केस लड़ा था। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन ए विट्ठल का केस लड़ा था, आलम आरा के नायक का केस लड़ा था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल्मोद्योग का उचित संधि विच्छेद है। इसके ऑप्शन से ए फिल्मों प्लस उद्योग, बी फ़िल्म प्लस उद्योग, सी फिल्मों प्लस उद्योग, डी फ़िल्म प्लस उद्योग। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी फ़िल्म धन सॉरी फ़िल्म प्लस उद्योग। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाक फ़िल्म की शुरुआत करने वाले पहले निर्माता निर्देशक कौन थे? तो बोलचाल वाली फ़िल्म जो है उन्होंने किसने बनाई थी? मैंने आपको बताया था अर्देशिर एम ईरानी ने बनाई थी। तो राइट आंसर मैं पहले ही बता देती हूँ कि क्या होगा, ऑप्शन सी। और आप सबको भी पता होगा कि राइट आंसर ऑप्शन सी ही है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए दौर की शुरुआत करने वाले ने कौन सी फ़िल्म बनाकर इस युग की शुरुआत की? इसके ऑप्शन से ए आलम आरा, आलम सारा, बी आलम आरा, सी जहां सा मारा और डी सारा जहां आरा। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? राइट आंसर है ऑप्शन बी आलम आरा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सवाक फिल्मों में कैसे कलाकारों की आवश्यकता थी? इसके ऑप्शन से ए सुंदर, बी पढ़े लिखे, सी वरिष्ठ, डी अनपढ़। तो सवाक फ़िल्में जब स्टार्ट हुई, बोल बोलचाल वाली फ़िल्में स्टार्ट हुई, तो अब कैसे लोग, कैसे ने, अभिनेताओं की और अभिनेत्रियों की जरूरत पड़ी जो पढ़े लिखे हो, जो संवाद को पढ़ सकते हो, याद कर सकते हो, ऐसे एक्टर और एक्ट्रेस की उन लोग को आवश्यकता पड़ी। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन बी पढ़े लिखे कलाकारों की आवश्यकता पड़ी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सवाक फ़िल्म में कलाकारों को अभिनय के अलावा और कौन सा काम करना पड़ता था? तो इसके ऑप्शन है ए नृत्य, बी वादन, सी संवाद बोलना, डी इनमें से कोई नहीं। तो उन्हें क्या बोलना पड़ता था? सी, ऑप्शन सी सही है, संवाद बोलना पड़ता था। अभिनय के अलावा उन्हें संवाद बोलना पड़ता था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समीक्षकों ने आलम आरा को कैसी फ़िल्म बताया? इसके ऑप्शन से ए इस फ़िल्म को बेकार करार दिया, बी इस फ़िल्म को भड़कीली फैंटेसी करार दिया, सी इस फ़िल्म को मनोरंजक करार दिया, डी इस फ़िल्म को उबाऊ करार दिया। तो समीक्षकों ने इसको कैसा करार दिया गया था? ऑप्शन बी राइट है, इस फ़िल्म को भड़कीली फैंटेसी करार दिया गया था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउसफुल होने से क्या समस्या आई? इसके ऑप्शन से ए झगड़ा हो गया था, बी फ़िल्म कई बार दिखानी पड़ी, सी टिकट बेचना मुश्किल हो गया था, डी पुलिस के लिए भीड़ को नियंत्रण करना कठिन था। तो हाउसफुल होने पे क्या समस्या उत्पन्न हुई थी? हाउसफुल होने पे ये समस्या उत्पन्न हुई थी कि पुलिस के लिए भीड़ को नियंत्रित करना मुश्किल हो गया था। तो राइट आंसर क्या है? Option D.
देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलम आरा फिल्म की लंबाई कितनी थी? इसका ऑप्शन है ए एक हज़ार फुट लंबी, बी दस हज़ार फुट लंबी, सी बारह हज़ार फुट लंबी या डी ग्यारह हज़ार फुट लंबी। तो आलम आरा की लंबाई कितनी थी? आलम आरा की लंबाई थी ऑप्शन बी दस हज़ार फुट लंबी थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह फिल्म कितने सप्ताह तक हाउसफुल चली थी उस टाइम? तो इसके ऑप्शन है ए आठ सप्ताह तक, बी पाँच सप्ताह तक, सी सात सप्ताह तक, डी चार सप्ताह तक। तो उस समय ये कितने सप्ताह तक हाउसफुल चली थी? राइट आंसर है ऑप्शन ए एट सप्ताह तक ये हाउसफुल चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस फिल्म में संगीत के लिए कौन-कौन से वाद्य यंत्र प्रयुक्त किए गए थे किए गए? इसके ऑप्शन है ए तबला, हारमोनियम और वायलिन, बी सारंगी, संतूर और ढोलक, सी शहनाई, वीणा और तबला, डी मृदंगम, नक्कारा और बांसुरी। तो इस फिल्म में किस किस वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया गया था? इस ऑप्शन ए तबला, हारमोनियम और वायलिन का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस फिल्म के लिए किसकी धुनें चुनी गईं? इसके ऑप्शन है A Ghulam Ali, B Naushad, C Ardeshir ने अपनी ही धुनें चुनी, डी कल्याण जी आनंद। तो इसका राइट आंसर क्या है? राइट आंसर है किसकी धुनें चुनी गई थी? अर्देशिर ने अपनी ही धुनें इसमें चुनी थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बोलती फिल्म का प्रदर्शन कब हुआ? इसके ऑप्शन है ए चौदह मई सन उन्नीस सौ सैंतालीस को, बी चौदह मई सन उन्नीस सौ तीस को, सी चौदह मार्च सन उन्नीस सौ इकतीस को, बी चौदह मई सन उन्नीस सौ इकतीस को। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है ऑप्शन सी चौदह मार्च सन उन्नीस सौ इकतीस को पहली मूवी प्रदर्शित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलम आरा फिल्म मुंबई के किस सिनेमा हॉल में प्रदर्शित हुई थी? तो इसके ऑप्शन है A Majestic, B Kumar, C Liberty और डी अरविंद। तो आलम आरा फिल्म मुंबई के किस सिनेमा हॉल में प्रदर्शित हुई थी? Option A Majestic cinema hall में प्रदर्शित हुई थी, जो आठ सप्ताह तक फुल थी, हाउसफुल थी। तो इसके एमसीक्यू क्वेश्चन यहाँ पे ख़त्म होते हैं। जिस भी स्टूडेंट्स ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिए। बाय बाय स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।